हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भिन्न के जोड़, भिन्न के घटाव और भिन्न के गुना और भिन्न के भाग। तो इजीली आप देख पा रहे हैं, तो बहुत ही गहराइयों से बताऊंगा, आप शुरू से लेकर के अंत तक ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं भिन्न के जोड़ से। तो ऊपर वाले को कहा जाता है अंश और नीचे वाला को कहा जाता है हर। ये चीज़ आप सब जानते भी होंगे। तो नीचे वाला जो हर दिख रहा है चार और दो, इसे निकाला जाता है लसा। तो लसा निकालने आता है तो वीडियो को भगा कर देखिए, और नहीं आता है निकालने तो देखते रहिए। तो चार और दो को हम निकालते हैं सबसे पहले लसा। तो यहाँ पर चार और दो को लिख लीजिए। अब इस तरह से कर दीजिए। अब सबसे पहले आपको दो से लगाना है, तो दो से लगाएंगे तो दो दूना का चार हो जाएगा और दो एकम दो। अभी भी आप दो से लगा सकते हैं और नहीं भी लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो दो से लगाने पर दो एकम दो और यहाँ पर एक बच जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये जो दो दो एक एक दिख रहा है ना, सबको गुना कर दीजिए। तो यहाँ पर लिख दीजिए बराबर का चिन्ह लगा करके दो दो, अब गुने एक और गुने एक, सभी को आप गुना कीजिएगा तो हमारा कितना हो जाएगा, बराबर में चार। ठीक है, तो चार और दो को लसा निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा चार। ओके, तो अब यहाँ पर क्या कीजिए, आप बराबर का चिन्ह लगा करके लिख दीजिए चार। ठीक है, अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट को समझिए। अब आप ही बताइए कि चार के पहाड़ा में कितना बार में चार आता है, तो एक बार में। ओके, और तो आठ और गुने कर दीजिए एक, तो आठ गुने एक कीजिएगा तो हमारा आ जाएगा आठ। ठीक है, अब यहाँ पर ये ख़त्म हो गया। अब ये प्लस का चिन्ह लगा दीजिए, यहाँ पर प्लस लिखा चुका है। अब दो के पहाड़ा में कितना बार में चार आता है, तो जाहिर सी बात है दो के पहाड़ा में दो बार में आता है। ठीक है, तो दो बार में आता है तो पाँच दूना कर दीजिए दस। ठीक है, अब आप इसे जोड़ दीजिए, तो आठ और अठारह को जोड़ेंगे, सॉरी आठ और दस को जोड़ेंगे तो हो जाएगा हमारा कितना, अट्ठारह बटा में हो जाएगा चार। ये आपका हो गया आंसर। अगर आप इसे काटना चाहते हैं तो काट दीजिए, यहाँ पर इसे ऐसे कीजिए और काट दीजिए, दो दूना का चार और इसे नौ दूना का अठारह, तो नौ बटा दो आंसर हो गया। ठीक है, तो इसे इस पर गौर ना कीजिए। तो लघुत्तम निकालना आता है तो आप इसे आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, तो भिन्न के जोड़ तो हमने सीख लिया, चलिए समझते हैं अब भिन्न के घटाव।
भिन्न के घटाव में भी आपको नीचे वाला हर को क्या कर लेना है, लसा निकाल लेना है। तो आप लसा निकालने आपको अगर आता है तो निकाल लीजिएगा, हम शॉर्ट में बनाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये दोनों को लसा निकालेंगे तो आसानी से हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट को समझिए। अब सात के पहाड़ा में कितना बार में इक्कीस आता है, तो सात के पहाड़ा में तीन बार में, तो तो अब तीन बार में आता है तो पाँच गुने कर दीजिए तीन, तो पाँच तिया हो जाएगा पंद्रह, तो यहाँ पर पंद्रह लिख दीजिए। अब ये घटाव का चिन्ह यहाँ पर लिख दीजिए, लिखा चुका है। अब तीन के पहाड़ा में कितना बार में इक्कीस आता है, तो सात बार में, तो अब छः गुने कर दीजिए सात, तो छः सत्ते हो जाएगा आपको बयालीस, ठीक है। अब आपको क्या करना है, कॉन्सेप्ट को देखिए। अब इसे घटा लीजिए, पंद्रह में से बयालीस को घटा लीजिए, तो पंद्रह में से बयालीस तो घटेगा नहीं, तो अब बयालीस में से पंद्रह को घटा लीजिए, तो बराबर का चिन्ह लगाइए। अब यहाँ पर दो में से पाँच घटाइएगा तो नहीं घटेगा, हासिल लीजिए इसमें हो जाएगा बारह, बारह में से पाँच गया हो जाएगा यहाँ पर सात, यहाँ पर बच गया तीन, और तीन में से गया एक तो बच गया हमारा दो, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया सत्ताईस, सत्ताईस बटा हो जाएगा ये वाला इक्कीस। अब ये हो गया आंसर। अगर आप काटना चाहते हैं तो काट दीजिए, तो लीजिए अब हम इसे काट भी देते हैं। तो ये हो गया सत्तर इक्कीस और हो गया नौ तिया सत्ताईस, तो ये नौ बटा सात आपको हो गया, ठीक है। नौ बटा सात आंसर हो चुका है। अब चलिए समझते हैं भिन्न के गुना। अब भिन्न के गुना में ध्यान दीजिए, मैंने आपको बताया ऊपर वाला अंश होता है और नीचे वाला हर। तो भिन्न के गुना में लहसुन नहीं निकाला जाता है, बल्कि इस तरह से काटा जाता है, ऊपर नीचे काटा जाता है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ। अगर ऐसा ऐसी नहीं काटते हैं तो इसे आप ऐसा ऐसी भी काट सकते हैं, यानी तिरछा तिरछी काट सकते हैं। तो काटिए, नौ और पाँच को काटेंगे तो नहीं कटेगा, इसे इसे काटेंगे तो नहीं कटेगा। अब आप ऐसा ऐसी काटिए, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ काटिए, तो पाँच गुने पाँच से अगर हम काटेंगे बीस को तो पाँच चौका बीस। अब यहाँ से यहाँ काट देंगे तो तीन तरीका नौ, यानी तीन बार में ये कट चुका है। अब ये तीन और ये तीन बच गया, तो बराबर का चिन्ह लगाइए। अब इसे यहाँ पर तीन लिख दीजिए और नीचे कुछ भी नहीं है तो एक लिख लीजिए, ठीक है। अब ये ये तो कट चुका है ना। अब यहाँ पर गुना का चिन्ह ये वाला लगा दीजिए, यहाँ पर गुना का चिन्ह। अब ऊपर क्या है, ये वाला चार और नीचे कुछ नहीं है तो एक आप लिख लीजिए, तो नीचे में एक लिख लीजिए। अब आप क्या कीजिए, बस आसान है, चार तिया हो जाएगा, मतलब तीन चौका हो कितना हो जाएगा बारह। अब एक एक हो जाएगा एक, ये हो गया आंसर, ठीक है। तो आसानी से आपको आ गया होगा। अब हम समझ लेते हैं भिन्न के भाग। तो भिन्न के भाग में अब आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए।
अब आपको सबसे पहले बराबर का चिन्ह लगाना, ये बारह बाटा चार है ना, इसे आप पहले लिख लीजिए, ठीक है। अब ये जो भाग का चिन्ह है, इससे अब आप यहाँ पर कर दीजिए गुना का चिन्ह, और जैसे ही ये गुना का चिन्ह हो जाता है तो नीचे वाला ऊपर चल जाएगा और ऊपर वाला नीचे चल जाएगा। तो अब यहाँ पर ये जो तीन बटा इक्कीस है लिख दीजिए, तो नीचे वाला ऊपर तो इक्कीस और ये ऊपर वाला नीचे, तो हो जाएगा तीन। अब इसे हो गया, ये भिन्न का गुना अब हो गया, तो अब इसे काटिए। मैंने आपको कहा है ऐसे ऐसे काटिए, ऐसे ऐसे, या आप इसे इस तरह से भी काट सकते हैं, मैंने आपको अभी भी बताया है, इस तरह से, इस तरह से भी काट सकते हैं। तो काटिए, तो, तो चार तिया हो जाएगा यहाँ पर बारह और तीन सत्ते इक्कीस, तो बस बन गया। तीन और सात गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा इक्कीस। तो अब लिख दीजिए इक्कीस बटा, यहाँ पर कुछ नहीं है, यहाँ पर भी कुछ नहीं है, तो एक हो जाएगा, एक एक गुना होगा तो एक हो जाएगा, तो इक्कीस बटा एक आंसर हो गया। और हाँ साथी, भिन्न के घटाव में हमने आपको क्या दिखाया यहाँ पर, ए, कहाँ पर गया भिन्न के घटाव, हाँ यहाँ पर भिन्न के घटाव में हमने घटाया पंद्रह में से बयालीस तो घटेगा नहीं, तो बयालीस में से हमने पंद्रह घटा लिया है, यानी यहाँ पर सत्ताईस बच गया। तो बयालीस के आगे क्या है, घटाव का चिन्ह है, तो बयालीस के आगे घटाव का चिन्ह है, तो आप यहाँ पर घटाव का चिन्ह लगा दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस नौ बटा सात आंसर हो जाएगा। तो I hope इस वीडियो में मैंने भिन्न का जोड़, भिन्न का घटाव, भिन्न का गुना और भिन्न का भाग, ये चीज़ आपको समझाया है। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा लाल कलर का, उस पर आप क्लिक कर दीजिए, बस उसी दिन से हमारे सदस्य का हिसाब बन जाएंगे और वाकई में दमदार बात है। तो चलिए मिलते हैं एक और नए दिन किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।